सुमेरपूर में एक महिला ने नीजी हॉस्पिटल संचालक पर चिरिंजिवी योजना में इलाज कराने के बावजुद नकद राशी लेने का आरोप लगाया है महिला ने पूरे मामले में न्याले के माध्यम से ठाने में मामला दर्च कराया है पूरे मामले की जाच कर रही है सुमेरपूर ठाना दिकारी लक्षमन सिंग ने बताया कि कमला देवी ने नीजी हॉस्पिटल के संचालक डॉक्टर हिम्मत सिंग राठोर के खिलाफ रिपोर्ट दर्च कराया उन्होंने बताया कि माहिला अपने पती सकाराम को घाल अवस्ता में हॉस्पिटल लाई जाए जहां डॉक्टर हिम्मत सिंग राठों ने उनके पती का ओपरेशन करने की बाद कहते हुए रुपे जमा कराया लेकिन इसके कोई रसीद नहीं दी गई इलाज के बाद महिला के मुबाइल पर चिरनजिवी योजणा के तहत इलाज कराने का मेसेज आया इसमें करीब 33,000 की रकम का बुक्तान सरकार द्वारा चिरनजिवी योजणा के तहत संजीवनी मल्टी स्पैशलिटी हॉस्पिटल सुमेरपूर में करने के बाद लिखी थी जबकि उन्होंने तो उपरेशन का पूरा पैसा हॉस्पिटल में जमा करवाया था इस तरह हॉस्पिटल प्रबंधन ने उनसे रुपए लेने के बाद भी चिरंजेवी योजना में उपर उठा कर दुखादड़ी का किया है मामला और पलिस मामले की जाच में जुटी है मारा अदमीर एक्सिदेन गुओ तो मूँ ऑस्पिटल लेनगी तो के यह तो ऑपरेशन वे नहीं तो के पिया जमा करावो तो मैं पिया जमा कर रही है विजा जातों कॉंटर मादा जमा कर रही हो विजा है खुण जासरान विजान यह करें मोरा बती जार प्या बील बड़े टोटल तो में हो सी यह के मारे ऑपरेशन वेजेबन पासा देई छूटी देई जे मतले पासा देई यह आरोप सरासर छूल है कमला ड्रीण बड़ेवी जी इनका अप्रेशन नेरे मेरे होस्पटूल में चिरंजीवी योजना के तहत हुआ है जब यह ओपरेशन होता है मुरीश का अगोडे का एक निशान लगता है उसके बाद ही वह स्टार्ट घूता है और मैसेच उसी दि तो प्रोसेस होने में तोड़ा टाइम लगेगा तो आप पापा के लगे बना हुआ जाएगा यह सब्सक्राइब कर दो डच किया गया है जो डॉक्टर इमसिंग लटोर के खिलाब है जिसका अनुसंदान जारी है बाद अनुसंदान लिए हम आपको कोई भी निस्तस के बारे माद बारे जाएगा है।